बड़े दिनों से बच्चे kulfi खाने की डिमांड कर रहे थे, लेकिन गर्मी के कारण बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। आज सोच रही हूँ कि बच्चों को सरप्राइज़ देते हैं, उनके लिए बनाते हैं मज़ेदार सी kulfi. अब kulfi आप चाहें तो स्टिक में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं बाज़ार से ये छोटी छोटी मटकियाँ ले आई थी, जिससे कि हम बनाएंगे मटका kulfi. इस मटके में kulfi देखने में भी बड़ी अच्छी लगती है और ये मिट्टी के बर्तन महंगे भी नहीं होते हैं। पर पीस मटकी जो है मुझे चार रुपये में मिली है। और अब हम सभी मटकी को पानी से धोने के बाद इसे हम फिर से साफ पानी में रख कर आधे घंटे के लिए भीगने देंगे। और आज मैं अपनी फैमिली की पसंद के हिसाब से फोर डिफरेंट फ्लेवर्स में kulfi बनाने जा रही हूँ, जिसे हम बहुत ही ईजी तरीके से बनाएंगे। घंटों किचन में रहना नहीं है और बगैर गैस जलाए हुए इसे हम पाँच से दस मिनट में बना लेंगे। तो बस आधे घंटा हो गया है सभी मटकियों को भीगते हुए। तो बस इसे अब हम प्लेट में निकालते हैं और इसे आप पंखे की हवा में या धूप में कम से कम आधे घंटे के लिए रख दीजिए, जिससे कि ये अच्छे से ड्राई हो जाएगी। अब चलिए kulfi बनाने के लिए लेते हैं जार, और जार में हम डालते हैं थोड़े से बादाम। लगभग 10 से 12 पीस मैंने बादाम लिए हैं और साथ ही में इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा काजू। बादाम के कंपैरिजन में काजू की क्वांटिटी मैंने थोड़ा सा ज़्यादा रखा है, आप दोनों इक्वल क्वांटिटी में भी ले सकते हैं। और साथ ही में इसमें हम टेस्ट के हिसाब से चीनी डाल देते हैं। तो तीनों को जार में डालने के बाद अब इसे हमें ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे। चीनी डालने से क्या होता है, काजू और बादाम ऑयल नहीं छोड़ता है और बहुत ही बढ़िया सा पाउडर बनता है। तो ये देखिए बिल्कुल स्मूथ सा पाउडर बन के रेडी हो गया है। और अब इसे हम साइड रखते हैं। और चलिए kulfi बनाने के लिए हम लेते हैं बोल और इसमें हम डालेंगे fresh cream. यहाँ पे जो क्रीम मैंने इस्तेमाल किया है वो अच्छे से ठंडी है और इसे हम विस्क से दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से बीट कर लेते हैं। अगर आपके पास बीटर है तो क्रीम को आप बीटर से बीट करेंगे तो काफ़ी फ्लफ़ी सी होगी, लेकिन मुझे यहाँ पे kulfi बनाना है इसलिए बहुत ज़्यादा बीट नहीं करना है, इसलिए मैंने विस्क का इस्तेमाल किया है। तो बस दो मिनट बीट करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं ग्राइंड किया हुआ पाउडर। तो बस ये वही काजू बादाम और चीनी का पाउडर है और इसे डालकर हम बिल्कुल अच्छे से क्रीम के साथ मिक्स कर लेते हैं। मैं अक्सर ऑर्डर पे केक्स वगैरह बनाती रहती हूँ, इसलिए मेरे पास fresh cream हमेशा ही मिल जाती है। इसलिए मैंने यहाँ पे क्रीम का बड़ा पैक का यूज़ किया है और लगभग आधा लीटर मैंने क्रीम लिया है। आप यही kulfi क्रीम के छोटे पैक से भी बना सकते हैं। और थोड़े से ही काजू बादाम डालने से ये जो kulfi है ना काफ़ी रिच क्रीमी सी बिल्कुल मार्केट जैसी लगती है। तो यहाँ पे अच्छे से सभी को मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं दूध और दूध डालकर इसे हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दूध में मैंने यहाँ पे फुल फैट मिल्क लिया है जो कि काफ़ी क्रीमी होता है। वैसे तो fresh cream काजू बादाम से ही काफ़ी क्रीमी सा टेक्सचर आ जाएगा, तो दूध डालना तो बिल्कुल ऑप्शनल है और आपके घर में जो भी दूध आता है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे ये देखिए kulfi का बेस रेडी हो गया है। ये है बेसिक kulfi और जो कंसिस्टेंसी है कुछ इस तरीके से होनी चाहिए, काफ़ी क्रीमी सी लग रही है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी जमा सकते हैं, लेकिन मुझे फैमिली की पसंद के हिसाब से इसे फोर डिफरेंट फ्लेवर्स में बनाना है। तो चलिए सबसे पहले मैं अपनी पसंद की kulfi बनाऊंगी जो कि मुझे और मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है। ये है केसर पिस्ता kulfi.
तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लगभग आधा कप दूध लिया है, जो कि हल्का गर्म है, और इसमें हम डालते हैं केसर। हल्के गर्म दूध में केसर डालने से बहुत ही बढ़िया सा कलर आता है और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। बाजार में कलर और एसेंस ऐड किया जाता है, लेकिन घर में आप अपने हिसाब से जितना रिच और flavorful बनाना हो उस हिसाब से केसर डाल सकते हैं। तो बस केसर को हमें आधे घंटे भीगने देना है, जिससे कि अच्छा सा कलर आ जाएगा। और चलिए kulfi बनाने के लिए हम Kulfi Base लेते हैं और लगभग एक कप Kulfi Base को हम दूसरे बोल में डालेंगे। क्योंकि हम अलग-अलग डिफरेंट फ्लेवर्स बना रहे हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे पूरा Kulfi Base नहीं लिया है। और अब इस Kulfi Base में हम डालते हैं केसर वाला दूध। तो देखिए केसर वाले दूध का कितना बढ़िया सा कलर आया है। आधे घंटे मैंने इसे भीगने रख दिया था और इसी केसर वाले दूध को अब हम डाल देते हैं Kulfi Base के साथ। तो लगभग तीन से चार चम्मच मैंने दूध ऐड किया है। साथ ही में इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर और इसमें हम कटे हुए पिस्ता डाल देंगे और बस सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप देख रहे हैं जो kulfi का कलर है ना, काफ़ी लाइट है, बाजार जैसे नहीं दिख रहा है, इसलिए इसमें हम दो से तीन ड्रॉप येलो फूड कलर की डाल रहे हैं। अगर आप फूड कलर अवॉइड करना चाहते हैं तो यहाँ पे स्किप कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है ऐड करना, बस बाजार जैसी देखने में लगे इसलिए मैंने थोड़ा सा ही ऐड किया है। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा केसर पिस्ता kulfi वाला मिक्सचर बनके रेडी हो गया है। और चलिए अब इसे हम मटके में फिल करते हैं। तो यहाँ पे सभी मटके भी बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो गए हैं। अब हम लेते हैं एक मटकी और इस मटकी को अब हम केसर पिस्ता वाले मिक्सचर से पूरा ऊपर तक फिल कर देते हैं। देखने में बड़ा ही बढ़िया लग रहा है ना, काफ़ी रिच क्रीमी सा बना है और एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Kulfi मिक्सचर को मटकी में भरने के बाद ऊपर से हम थोड़ा सा पिस्ता से गार्निश कर देते हैं और साथ में थोड़ा सा केसर भी लगा देते हैं, जिससे कि ये देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। और अब इसे हमें सेट होने रखना है तो ऊपर से हम लगाते हैं फॉइल रैप, जिससे कि आइस क्रिस्टल्स ना जम पाए। और अब इसे हम फ्रीजर में पाँच से छः घंटे सेट होने के लिए रख देते हैं।
अगर आप मुझसे कुकिंग सीखना चाहते हैं तो मेरे बहुत सारे कोर्सेज हैं, इसके लिए आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।
अब चलिए बनाते हैं मेरी सास की फेवरेट kulfi, जो कि है टेंडर कोकोनट kulfi. उन्हें kulfi हो या आइसक्रीम, कोकोनट फ्लेवर में बड़ा ही पसंद आता है, तो उन्हीं के लिए मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने डाब की मलाई ली है, जो कि बिल्कुल मक्खन की तरह होती है। देखिए काफ़ी सॉफ्ट है, जिसे आप रफली चॉप भी कर सकते हैं। और अगर आपको डाब नहीं मिल रहा है तो आप जो फ्रेश कोकोनट होता है उसका भी यहाँ पे कट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। बस ध्यान रखिए फ्रेश कोकोनट का जो ब्लैक स्किन होता है उसको आप स्क्रैप कर लीजिए और वाइट पार्ट का इस्तेमाल यहाँ पे आप कर सकते हैं। लेकिन फ्रेश डाब की मलाई का जो टेस्ट होता है ना, वो बहुत बढ़िया होता है, तो इसी से मैं आज kulfi बना रही हूँ। तो सभी मलाई को चॉप करके जार में डाल दिया है। साथ ही में बाजार में coconut milk पाउडर भी मिलता है, ये भी मैं डाल रही हूँ लगभग दो से तीन चम्मच, जिससे कि बहुत ही बढ़िया सा कोकोनट का फ्लेवर आएगा। और फिर मैंने यहाँ पे लिया है डाब का पानी, जिससे कि टेस्ट अच्छा आएगा। और सभी को अब हम एक साथ बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। अब टेंडर कोकोनट kulfi बनाने के लिए लेते हैं kulfi का बेस। तो लगभग एक कप Kulfi Base हम दूसरे बोल में डाल रहे हैं और साथ ही में इसमें हम ब्लेंड किया हुआ मलाई का मिक्सचर भी डाल देते हैं। तो यहाँ पे आप डालते समय देख रहे हैं कि मलाई के छोटे-छोटे चंक्स भी दिख रहे हैं। तो मैंने ब्लेंड करते समय पूरा स्मूथ नहीं किया था इसे, और मलाई के जो छोटे-छोटे चंक्स हैं ना, वो खाने में बड़े ही मज़ेदार लगेंगे। तो ये हमारा टेंडर कोकोनट मलाई का मिक्सचर भी रेडी हो गया है। इसे भी हम डालते हैं मटकी में, पूरा ऊपर तक फिल कर लेते हैं और लास्ट में इसे हम थोड़े से रोज़ पेटल से गार्निश कर देते हैं, जिससे कि देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा।
और अब इसे भी फॉइल पेपर से कवर करके फ्रीजर में पाँच से छः घंटे सेट होने रख देंगे। अब चलिए मैं अपने फादर इन लॉ की फेवरेट kulfi बनाने जा रही हूँ, जो कि है paan kulfi. गर्मी के मौसम में ये kulfi बहुत ही रिफ्रेशिंग लगती है और कलकत्ता में बहुत ही बढ़िया मीठे पान के पत्ते मिलते हैं। तो बस इसे हम इस तरीके से रफली चॉप कर लेते हैं और डालते हैं जार में। साथ ही में इसमें हम थोड़ा सा गुलकंद डालते हैं और थोड़ा सा दूध डाल के बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। आप इस kulfi को बनाने के लिए रेडीमेड जो मार्केट में मीठा पान मिलता है ना, जिसमें सब कुछ डला हुआ होता है, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब सेम तरीके से मैंने एक कप kulfi मिक्सचर को एक बोल में डाल दिया है और साथ ही में इसमें हम डालते हैं ब्लेंड किया हुआ पान का मिक्सचर और बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल बाजार जैसा दिखने में लगे, कलर बढ़िया सा आए, तो इसके लिए मैंने एक से दो ड्रॉप ग्रीन फूड कलर डाल दिया है और बिल्कुल अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे भी हम डालते हैं मटकी में। और मटकी को फिल करने के बाद ऊपर से हम गार्निशिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं कलरफुल सॉफ्ट, जिससे कि खाने में भी अच्छा लगेगा और देखने में भी बहुत ही बढ़िया लगेगा। और अब इसे हम फॉयल रैप से कवर करके फ्रीज़र में सेट होने रख देंगे। अब चलिए बनाते हैं बच्चों की फेवरेट mango kulfi. बहुत दिन से बच्चे इंतज़ार कर रहे थे, आम का सीज़न आ गया है तो kulfi ice cream तो बनाना बनता है। तो यहाँ पे मैंने आम को बिल्कुल रफली कट कर लिया है और अब इसके पल्प को निकाल कर हम डालते हैं जार में। साथ ही में ब्लेंड करते समय थोड़ा सा केसर वाला दूध डाल रहे हैं, जिससे कि कलर भी अच्छा आएगा, फ्लेवर भी अच्छा आएगा, क्योंकि हम यहाँ पे केसरिया mango kulfi बना रहे हैं। आप यहाँ पे चाहें तो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। और सभी को ब्लेंड करके हम एक प्यूरी बना लेंगे। तो मैंगो प्यूरी भी रेडी हो गया है। अब इसे हम डालते हैं Kulfi Base में। तो सेम वैसे ही मैंने दो कप के अराउंड Kulfi Base लिया है और इसमें हम मैंगो प्यूरी डाल देते हैं और साथ में टेस्ट अच्छा है इसके लिए हम इलायची पाउडर डाल रहे हैं और सभी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ब्लेंड करते समय मैंने बहुत ज़्यादा स्मूथ प्यूरी नहीं बनाया था, आप देख रहे हैं यहाँ पे थोड़े बहुत मैंगो के चंक्स दिख रहे हैं। तो kulfi जब आप खाएंगे ना तो बड़े ही टेस्टी लगते हैं। और इस तरीके से देखिए बिल्कुल बढ़िया से इसे मिक्स कर लिया है। कलर देखिए केसर डालने से कितना बढ़िया सा आया है, लेकिन मुझे थोड़ा सा डार्क शेड चाहिए, इसलिए मैंने एक से दो ड्रॉप ऑरेंज कलर की ऐड करके इस तरीके से ये देखिए मिक्स कर लिया है। कलर अगर आपको स्किप करना है तो आप स्किप कर सकते हैं। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा mango kulfi वाला मिक्सचर भी बनके रेडी हो गया है। और इसे भी मटके में फिल कर देते हैं। केसर से गार्निश करके ऊपर से डालते हैं थोड़े से मैंगो के पीसेस और इसे फॉयल रैप करके पाँच से छः घंटे फ्रीजर में सेट होने रख देते हैं। तो kulfi को मैंने पूरी रात सेट करने रख दिया था, बहुत ही बढ़िया से सभी kulfi सेट हो गई है। अब हम फॉइल पेपर को निकालते हैं और ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी जो mango kulfi है ना बन के रेडी हो गई है। बहुत ही सॉफ्ट और creamy बनी है, मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया से सेट हो गई है। ये देखिए लग रही ना काफ़ी सॉफ्ट और creamy सी और टेक्सचर बड़ा ही कमाल का आया है। और ये देखिए हमारी जो केसर पिस्ता वाली kulfi है ये भी बहुत ही मज़ेदार बनी है, कितने बढ़िया से सेट हो गई है। ये देखिए कितनी मलाईदार और creamy दिख रही है और मेरे हस्बैंड को तो ये बहुत पसंद आए। खाने में सच में बाजार से भी कहीं ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। और ये देखिए कोकोनट वाली kulfi भी जो है बहुत ही मज़ेदार बनी है। इसे मैंने टेस्ट किया था, बहुत ही अमेजिंग लग रही थी। अंदर जो कोकोनट का टेस्ट था, जो चंक्स थे ना, वो खाने में बहुत ही अच्छे लग रहे थे।
और साथ ही में ये देखिए हमारी जो पान मसाला वाली kulfi है ना, ये तो काफ़ी रिफ्रेशिंग लग रही थी। पान का जो फ्लेवर था ना बहुत ही बढ़िया सा आ रहा था, मतलब खाने के बाद कोई भी नहीं कहेगा कि इसे फ्रेश पान के पत्तों से बनाया है। तो जो पान खाने के शौकीन है ना, उनके लिए आप ये kulfi ज़रूर ट्राई कीजिएगा, उन्हें बहुत पसंद आएगी। और मेरे फादर इन लॉ को तो ये kulfi बहुत ही अच्छी लगी, उन्होंने कहा कि फिर से बनाना ये kulfi. तो अलग अलग फ्लेवर में सभी kulfi बन के रेडी हो गई है। खाने में इतनी टेस्टी है कि बच्चों को ये बहुत पसंद आई। पहले तो बच्चों को लगा कि मैंने बाजार से kulfi मंगाई है, लेकिन जब उन्हें पता चला कि ये घर में बनी है तो उन्हें बिल्कुल भी यकीन नहीं हुआ। इतनी सॉफ्ट, क्रीमी और टेस्टी सी बनी थी। जनरली जो kulfi होती है वो दूध को गाढ़ा करके बनाई जाती है, लेकिन आज जो kulfi मैंने बनाकर आपको दिखाया है इसके लिए ना ही आपको घंटों किचन में रहना है, ना ही गैस जलाने की ज़रूरत है। बिल्कुल इंस्टेंट वे में पाँच मिनट में आप kulfi बना के रेडी कर सकते हैं। हम्म, अच्छी बनी है।
अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में अच्छी बनी है ज़रूर लिखिए और ऐसी ईजी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।